दोस्तों Exams with MS के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे केमिस्ट्री से संबंधित, रसायन विज्ञान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जिनको आप अच्छे तरह से याद करके अपनी केमिस्ट्री को कहीं ना कहीं मजबूत कर सकते हैं, अच्छी बना सकते हैं। अगर आपको इन सब तथ्यों की जानकारी रहेगी तो बेशक आपकी केमिस्ट्री नॉलेज बढ़ेगी ही बढ़ेगी। तो बिना किसी टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं हम आज के अपने इस वीडियो को। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर पॉइंट वाइज, नंबर वाइज कुछ तथ्य दिए गए हुए हैं जो कि केमिस्ट्री से रिलेटेड है, रसायन विज्ञान से रिलेटेड है। मतलब कि इस तरह के पॉइंट आपकी केमिस्ट्री की बेसिक नॉलेज को अच्छा करेंगे और आपको केमिस्ट्री पढ़ते समय जो चीज़ें नहीं समझ में आती हैं, हो सकता है कि वो चीज़ें फिर आपको अच्छे से समझ में आने लगें। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों सबसे न्यूनतम वैद्युत ऋणात्मकता वाला तत्व कौन सा है? वो है सीजियम। दोस्तों ये आवर्त सारणी का आपका एक क्वेश्चन है। वैद्युत ऋणात्मकता कहते हैं इलेक्ट्रॉन्स को खींचने की क्षमता को, तो वो सबसे कम है आपकी सीजियम है। सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मकता वाला तत्व फ्लोरीन, अधिकतम आयनन विभव वाला तत्व हीलियम, न्यूनतम आयनन विभव वाला तत्व सीजियम, न्यूनतम इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला तत्व अक्रिय गैस, अधिकतम इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला तत्व क्लोरीन। दोस्तों आयनन विभव और इलेक्ट्रॉन बंधुता को आप अच्छे से पढ़िए, आपके बेसिक जो परिभाषा है उसकी पढ़िए तो आपको समझ में आएगा कि आयनन विभव कहते हैं कि जब हमें किसी परमाणु से एक इलेक्ट्रॉन निकालना होता है तो उसके लिए, उसको निकालने के लिए, उसके उत्सर्जन के लिए जो ऊर्जा चाहिए होती है उसको आयनन विभव कहते हैं। तो वो सबसे अधिक होता है हीलियम के लिए और सबसे कम होता है सीजियम के लिए। इसी तरह से इलेक्ट्रॉन बंधुता होती है कि किसी में एक इलेक्ट्रॉन डालने के लिए, यानी कि किसी परमाणु में एक, एक इलेक्ट्रॉन हमें जोड़ना है, अगर उसको देना है तो उसके लिए हमें कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होगी या कितनी ऊर्जा निकलेगी। इस तरह की आप परिभाषा अपने बुक में पढ़ सकते हो और आयनन विभव और इलेक्ट्रॉन बंधुता के कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सकते हो। न्यूनतम धनात्मक तत्व जो कि सबसे कम धनात्मक है दोस्तों फ्लोरीन। अधिकतम गलनांक व क्वथनांक वाली धातु कौन सी है दोस्तों? वो है आपकी टंगस्टन। टंगस्टन को हम डब्ल्यू से प्रदर्शित करते हैं। न्यूनतम गलनांक व क्वथनांक वाली अधातु कौन सी है? यह है दोस्तों आपकी हीलियम। न्यूनतम गलनांक तथा क्वथनांक वाली धातु है हमारे पास हीलियम। अब आता है हमारा न्यूनतम गलनांक वाली धातु पारा या मरकरी। शैतान तत्व हाइड्रोजन बहुत ही ज़्यादा एक्टिव होता है, जल्दी से सभी से रिएक्शन कर जाता है, तो इसको शैतान तत्व बोल रहे हैं। सबसे हल्का तत्व दोस्तों है हाइड्रोजन। एक परमाणु, इसके परमाणु में एक प्रोटॉन और एक ही इलेक्ट्रॉन होता है। न्यूनतम परमाणु त्रिज्या वाला तत्व ये भी हाइड्रोजन है। सबसे अधिक परमाणु त्रिज्या वाला तत्व सीजियम। आवर्त सारणी में जो कि सबसे बड़ा तत्व है, जिसकी परमाणु त्रिज्या सबसे बड़ी है, वो आपका है सीजियम। अब हम आगे चलते हैं दोस्तों।
अधिकतम ऋणायनिक आकार किसका है? ऐसा ऋणायन जिसका सबसे बड़ा आकार है वो है आपका आयोडीन ऋणायन। न्यूनतम धनायनिक आकार है आपका हाइड्रोजन पॉजिटिव आयन का। सबसे अधिक धनात्मक तत्व कौन सा है? सीजियम। फ्लोरीन के बाद सबसे अधिक वैद्युत ऋणात्मक तत्व कौन सा है? ये है दोस्तों आपका ऑक्सीजन। फ्लोरीन के बाद सबसे ज़्यादा वैद्युत ऋणात्मक होता है। आवर्त सारणी का वह वर्ग जिसमें सर्वाधिक गैसीय तत्व है तो शून्य समूह आपने सुना होगा, उसमें अक्रिय गैसें होती हैं। इसके बाद आवर्त सारणी में कुल गैसीय तत्व कौन से हैं? कुल गैसीय तत्व दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आवर्त सारणी में केवल इतनी ही आपको गैसें मिलेंगी। तो इसमें कौन कौन सी गैसें हैं दोस्तों? Hydrogen, nitrogen, oxygen, fluorine, chlorine, helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन। ये तो अक्रिय गैसें हैं आपकी और ये गैसें हैं जो कि आवर्त सारणी में पाई जाती हैं। आवर्त सारणी में कुल द्रव्यीय तरल तत्व कौन कौन से दोस्तों? तरल तत्व है आपके गैलियम है, ब्रोमियम है, सीजियम है, पारा या मरकरी, फ्रांसियम है और सीएन है। इसके बाद हम करते हैं सबसे छोटा ऋण आयन। तो सबसे छोटा ऋण आयन है आपका एच पॉजिटिव ऋण आयन। एच पॉजिटिव ऋण आयन सबसे छोटा ऋण आयन है। रेडियोधर्मी प्रवृत्ति का द्रव्यीय तरल कौन सा है? जो रेडियोधर्मी प्रवृत्ति का है और एक तरल है, वो तत्व तरल है। तो दोस्तों ये तत्व है आपका फ्रांसियम। आवर्त सारणी में कुल रेडियोधर्मी तत्व कितने हैं? ये हैं आपके 25। वाष्पशील डी ब्लॉक तत्व कौन कौन से हैं जो कि वाष्पशील प्रवृत्ति रखते हैं? ये है आपका जिंक है, कैडमियम है, मरकरी है, सीएन है। वह तत्व जिसमें न्यूट्रॉन उपस्थित नहीं है वो है आपका हाइड्रोजन, उसमें केवल एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन होता है, न्यूट्रॉन वहाँ पर नहीं पाया जाता। पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व दोस्तों ऑक्सीजन, सबसे अधिक पाया जाने वाला तत्व है ऑक्सीजन। पृथ्वी पर सबसे कम मात्रा में पाया जाने वाला तत्व दोस्तों ये है आपका एस्टाटीन, जो कि एक हैलोजन है। पृथ्वी पर अधिक मात्रा में पाई जाने वाली धातु ये एल्यूमिनियम है, जो कि पृथ्वी की सतह में बहुत ही मात्रा में पाई जाती है। वह तत्व जिसकी श्रृंखलन की प्रवृत्ति अधिकतम होती है, श्रृंखला बनाने की प्रवृत्ति अधिक होती है। जब हम लोग आईयूपीएसी नाम पढ़ते हैं तो वहाँ पर देखते हैं कार्बन आपस में जुड़कर श्रृंखला बनाता है। तो जो हमारे 14 ग्रुप के मेंबर हैं जैसे carbon, silicon, germanium, tin, lead, इसमें श्रृंखलन की प्रवृत्ति पाई जाती है, लेकिन सबसे ज़्यादा कार्बन में पाई जाती है और ग्रुप में नीचे जाने पर श्रृंखलन की प्रवृत्ति यानी कि श्रृंखला बनाने का गुण घटता जाता है और नीचे लगभग बॉटम की तरफ लगभग खत्म हो जाता है कैटिनेशन का पावर। अधातु जिसका गलनांक व क्वथनांक अधिकतम होता है, तो कार्बन का जो हीरा है उसका गलनांक और क्वथनांक अधिकतम होता है।
अब चलते हैं हम दोस्तों, इधर भी हमारे कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स दिए हुए हैं केमिस्ट्री से रिलेटेड, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। दोस्तों ये है धातु जो सर्वाधिक ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करती है, ये है आपकी ऑस्मियम। ये आपकी मैक्सिमम प्लस एट ऑक्सीकरण संख्या प्रदर्शित करती है। सर्वाधिक सहसंयोजी यौगिक है आपका सीजियम फ्लोराइड। सर्वाधिक स्थायी कार्बोनेट है आपका सीजियम कार्बोनेट। प्रबलतम क्षार है आपका C S O H, caesium hydroxide. प्रबलतम क्षारीय ऑक्साइड है सी एस टू ओ। धातुओं में सर्वाधिक विद्युत चालक कौन सा है? तो ये सिल्वर है। सिल्वर विद्युत का सब सर्वाधिक विद्युत चालक है। अधातुओं में सर्वाधिक विद्युत चालक कौन है? तो ग्रेफाइट में धारा बह सकती है। अधातुओं में सर्वाधिक विद्युत चालक ये ग्रेफाइट है। सर्वाधिक जहरीला तत्व प्लूटोनियम सर्वाधिक जहरीला या विषैला तत्व है। द्रव अधातु ये है आपका ब्रोमीन, अधातु भी है और द्रव अवस्था में पाई जाती है। जल में रखा जाने वाला तत्व कौन सा है दोस्तों? ये फास्फोरस है। केरोसिन में रखा जाने वाला तत्व फर्स्ट ए के तत्व जैसे लिथियम हो गया, सोडियम हो गया। लिथियम को छोड़ के बाकी सब आपके केरोसिन ऑयल में स्टोर किए जाते हैं क्योंकि वे बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। लिथियम अब सामान्य व्यवहार प्रदर्शित करता है, इसलिए उसको हम केरोसिन ऑयल में नहीं रखते, जबकि सोडियम, पोटेशियम, सीजियम, फ्रांसियम इन सबको हम उसमें रखते हैं, केरोसिन ऑयल में रखते हैं। तत्व जिसको गर्म करने पर वह ऊर्ध्वपातित हो जाता है, यानी कि सीधे गैसीय अवस्था में बदल जाता है, तो ये है आपका आयोडीन। अक्रिय धातुएँ कौन सी हैं दोस्तों? सोना हो गया और प्लेटिनम हो गया, ये अक्रिय धातुएँ हैं और जल्दी किसी से रिएक्शन नहीं करती, बहुत ही विशिष्ट अवस्थाओं में ये अभिक्रिया प्रदर्शित करती हैं। उभयधर्मी धातुएँ दोस्तों, उभयधर्मी धातुएँ कौन कौन सी हैं? तो उभयधर्मी धातुओं में आप देख सकते हैं कि उभयधर्मी धातुओं में बेरिलियम है, जिंक है, एल्यूमिनियम है, टिन है, लेड है और सिलिकॉन है। उपधातु तत्व कौन से हैं दोस्तों? Boron, silicon, arsenic, tellurium, astatine, germanium और एंटीमनी, ये सारे उपधातु तत्व हैं। अधातु जो धात्विक चमक दर्शाते हैं, अधातुएँ हैं लेकिन इनमें धातुओं जैसी चमक होती है। ऐसी कौन सी चीज़ें हैं? तो ऐसी चीज़ें, ऐसे केमिकल्स हैं आपके ग्रेफाइट और आयोडीन, इनमें धात्विक चमक पाई जाती है। सर्वाधिक भारी पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? यूरेनियम सबसे भारी है और पाया जाने वाला अक्रिय तत्व और जल्दी रिएक्शन भी नहीं करता, तो वह है आपका यूरेनियम। इसके बाद आता है दोस्तों विद्युत का सर्वाधिक कुचालक तत्व कौन सा है? तो हीरा है। विद्युत का सर्वाधिक कुचालक तत्व है आपका हीरा।
सर्वाधिक कठोर पाया जाने वाला अक्रिय तत्व ये भी आपका हीरा कार्बन का एक अपर रूप है। कार्बन ग्रेफाइट भी कार्बन का एक अपर रूप ही होता है। सर्वाधिक हल्की ठोस धातु ये है आपकी लिथियम, बहुत ही हल्की है क्योंकि ये क्षार धातु है, हल्की चमकदार धातुएँ होती हैं और यह लिथियम तो सर्वाधिक हल्की ठोस धातु है। सूर्य का 90 प्रतिशत भार हाइड्रोजन से बना होता है। उभयधर्मी ऑक्साइड, यहाँ पर कुछ उभयधर्मी ऑक्साइड दिए गए हुए हैं, आप इनको देख सकते हैं। बेरिलियम ऑक्साइड हो गया, एल्यूमिनियम ऑक्साइड हो गया। इसको साफ करने, साफ कर लेते हैं पहले। साफ, barium, beryllium oxide, aluminium oxide, zinc oxide, lead oxide, S tin oxide. तो ये सारी उभयधर्मी ऑक्साइड है। इनमें अम्ल और क्षार दोनों तरह के गुण पाए जाते हैं रिएक्शन के दौरान। अधातुओं के अक्रिय ऑक्साइड कौन से हैं? तो अधातुओं के अक्रिय ऑक्साइड जो रिएक्शन नहीं करते जल्दी वो कौन कौन से हैं? दोस्तों ये हैं हमारे पास nitric oxide, carbon monoxide, H two O यानी कि जल, नाइट्रस ऑक्साइड और हाँ बस इतना ही है, नाइट्रस ऑक्साइड तक है। शुष्क विरंजक कौन है? ये है आपका हाइड्रोजन पेरोक्साइड, जिसका यूज़ वस्तुओं का कलर उड़ाने में किया जाता है, विरंजन में किया जाता है, कलर को उड़ाने में किया जाता है। शुष्क बर्फ कौन है? ठोस सी ओ टू शुष्क बर्फ है, बहुत ही ठंडा तापमान उत्पन्न करती है, इसीलिए ठोस सी ओ टू को शुष्क बर्फ कहते हैं। अब यहाँ पे लिखा हुआ है टी एन टी और आर टी एन टी वगैरह के बारे में लिखा हुआ है, तो आप यहाँ पे ये पढ़ लो। इन सब के बारे में थोड़ा बताना ठीक नहीं है ऑन यूट्यूब। तो सबसे पुराना ज्ञात कार्बनिक अम्ल कौन सा है? ये एसिटिक अम्ल है। सन 1901 में रसायन विज्ञान के नोबेल पुरस्कार से कौन सम्मानित हैं? वॉन हॉफ हैं। कुछ समाकृतिक कौन कौन से हैं? ये देखिए, F E S O four seven H two O, M G S O four seven H two O, M G S O four seven H two O और zinc sulphate seven H two O, magnesium sulphate, ferrous sulphate, magnesium sulphate और जिंक सल्फेट। ये समाकृतिक है, इनके आकार लगभग समान रहेंगे। दोस्तों टी एन टी वगैरह के बारे में ये एक कृत्रिम विस्फोटक है, एक्सप्लोजिव्स है, और ये आप इनका use as a explosive material के रूप में किया जाता है और ये केमिस्ट्री में आप पढ़ सकते हैं। दोस्तों कोई भी पॉइंट अगर आपके ना समझ में आया हो या आपको कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। इसके अलावा आप ये कर सकते हैं कि अपने टीचर्स से इन पॉइंट्स के विषय में पूछिए, बात करिए। आपके जो केमिस्ट्री के विषय अध्यापक हैं, टीचर हैं, उनसे आप बात करिए और जो भी तथ्य आपको ना समझ में आया हो तो उसको आप काफ़ी अच्छे से उनसे क्लियर करने का प्रयास कीजिए। इसके अलावा अगर आप कमेंट कर सकते हैं तो हमें कमेंट करके आप अपने प्रश्न ज़रूर पूछ सकते हैं। दोस्तों वीडियो बनाते समय हम लोग वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं तो एक आधी मिस्टेक हो सकती है, तो उसके लिए सॉरी। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में और उस मिस्टेक तो को आप अगर कुछ हुआ हो, वैसे तो पूरी कोशिश करते हैं हंड्रेड परसेंट कि कोई किसी भी प्रकार की मिस्टेक ना हो, लेकिन अगर हुई हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पॉइंट आउट कीजिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और बोर्ड परीक्षाओं के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं केमिस्ट्री के लिए इंपॉर्टेंट था ये video. Thanks for watching and listening me and good luck for your future. Thank you and bye bye.